जैहिन दोस्तों वेलकम है आपके अपने परिवार कॉंपलस के अंदर और सबसे पहले हाद जोड के रिक्वेस्ट है कि जिसको ट्रस्ट है वही इस वीडियो में बने रहीएगा और वो सारे बच्चे ट्रस्ट करके एंटीटी की पोश्टों के अंदर लग चुके हैं अभी पिछले ही मन्त में अब उनको जोब कैसे मिली तो वो सारा संभव हुआ कि उन्होंने हर बात को ध्यान से सीखा और उसको फोलो किया तो यहीं होता है का आइडिया ही होता है जिसको दिमाग में बठा लिया जाए तो जोब लग जाती है भाई तो चलिए तो आज ऐसा ही एक आइडिया बताने जा रहा हूं और बताना चाहूंगा कि एंटिटी वालों की बन गई बात बांट दो लड़ू नीव कैंसी बिग अपडेट अब मैं आपको जागरू करूंगा और ध्यान देला ना भाई यह जो तीन महीने आ रहे हैं जो बच्चा जागरू करहेगा तो ह हो सकता है उसकी बात बन जाए क्योंकि जो डिरेक्ट भरती आती है मालो एक गाउं में दो जनों को लगाना है तो आप वहां पर रह जाते हो कि मालो दो की लग गई बाकी रहे उसकी वज़या बनती है कि आप जागरूग नहीं हुए थे तो जागरूग होने का सबसे रास्ता है तो एक तो अपना टेलीग्राम चैनल है उसका जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रप्शन में है तो टेलीग्राम चैनल पर जुडो भाई वहां पर आपको अपडेट करेंगे और इसके साथ ही बताना चाहूंगा कि अब हर्याना में एंटिटी जो टीचर है सरकार स्कूलों में एक तरीक से स्कूल खुलने जा रहे हैं तो वकैंसियां भरनी शुरू हो जाएंगी तो ध्यान देना सारे बच्चे बाई की आपने मैसीज का और जवाइनिंग लेटर भी आपका डिरेक्ट भी आ सकता है वो सारे बच्चों के पास पहले जवाइनिंग लेट लेटर नहीं आएगा तो जोब नहीं मिलेगी तो सो समझ कर फैदा उठाईएगा तो ऐसी वकैंसि भाई अभी हर्याना में आने जा रही हैं जिनोंने एच क्यारण में अपलाई किया हुआ है और इसके साथ ही भाई हिमाचल के अंदर एंटीटी की वकैंसियां निकलने वा तो इसके साथ ही हर्याना में योगा की वकैंसियां भाई योग शालाएं बननी शुरू हो गई है अगर कोई योगा का 101% सरकारी स्टाम पेपर पर लिखवा लेना सरकारी डिप्लोमा करना चाता है प्राइवेट डिप्लोमे की फीस में मातर आठ हैयार में तो वो भाई इस डिप्लोमा और लाश्ट डेट इसकी बात करूँगा तो 30 जून से पहले पहले डिमिशन करवाना है और अगस्त में आपका कंप्लीट हो जाएगा जानकर यह अच्छी लगे तो शेर कीजिएगा जो भी चैनल के साथ जुड़े हैं तो वीडियो को लाइक और कमेंट करके अवश्या बताईएगा आज आप स्पोर्ट कर रहे हो तो कल को भाई जो भी बच्चा कमेंट करता है हमें पता चलता कि किस आईडी से कमेंट आया है तो हम भी आपके हमेशा साथ रहेंगे थैंक्यू